फाइनली भाई good news OnePlus users के लिए और बहुत ज़्यादा तसल्ली वाली बात है ये। बट सेम टाइम यहाँ पर एक छोटी सी बात है, अगर उसको आप ध्यान से नहीं समझेंगे, ये गुड न्यूज़ आपका एक्सपीरियंस में भी उतना बेटर ना कर पाए। अब मैंने सर्विस सेंटर को भी कॉल किया,
इसका रिप्लेसमेंट अभी फ्री में हो रहा है क्या?
चेक करना पड़ेगा एक बार आना पड़ेगा आपको।
तो ये सब बताता हूँ। ओहो माई इंट्रो। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। ऑलमोस्ट थ्री मंथ पहले मैंने एक वीडियो में बात किया था कि कैसे AmoledDisplay में green line, pink line ऐसे ऐसे इश्यूज देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट ये रियल लाइफ में भी मैंने लोगों के पास देखा है और इंटरनेट पे लोगों की जो प्रॉब्लम थी वो मतलब भरी पड़ी है, भाई हाँ हमारे फोन में है। और ये भी दिखाया था कि ऐसा नहीं था कि सिर्फ ये किसी पर्टिकुलर एक दो ब्रांड में है। कभी कहानी शुरू हुई थी सैमसंग के एस ट्वेंटी सीरीज के साथ, बाद में सैमसंग ने एक टाइम दिया था भाई हाँ इस टाइम में हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट रिपेयर करने वाले हैं डिस्प्ले को। फिर उसके बाद हमने ओप्पो में ये इशू देखा, इनफैक्ट नथिंग फोन एकदम लेटेस्ट आया था उसमें भी देख लिया था हमने, एक दो केस हमने आईफोन के भी देखे थे। लेकिन उसके बाद जो सबसे बड़ा केस देखने को मिला था वो है OnePlus. और जिनके फोन में प्रॉब्लम आई मैक्सिमम सबके साथ कुछ ऐसा ही कहानी हुई कि अपडेट आए, उस अपडेट के इंस्टॉल करने के बाद ऐसी ग्रीन लाइनें दिखनी शुरू हो गई थी। वैसे ये सारी बातें मैंने उस वीडियो में भी किया था। इनफैक्ट मैंने बिहाइंड the scene जहां तक भी ब्रांड तक ये बात जा सकती थी वहां तक भी पहुंचाया था, बट किसी ने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया ही नहीं। और अभी की डेट में अलग अलग ब्रांड में भी ये चीजें देखने को मिली, लेकिन सबसे ज्यादा OnePlus वाले परेशान है। और जैसे ही आप ये इशू लेकर सर्विस सेंटर जाते हैं, सर्विस सेंटर वाले भाई पूरी डिस्प्ले का पैसा मांगते हैं आपसे। कल को आप बेचोगे वो रिपेयर कॉस्ट काउंट भी नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे एक आर्टिकल है एंड्रॉइड अथॉरिटी, क्लियर लिखा हुआ OnePlus will now offer life time screen warranty to address green line issue. तो आप तक ये बात पहुंच जाएगी और आपके किसी जानकार के फोन में ये इशू है तो आप उसको शेयर कर सकते हैं। और ये जो नई पॉलिसी आई है इसके हिसाब से ये सिर्फ और सिर्फ अप्लीकेबल होगा इंडियन यूजर्स के लिए। आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ अभी की डेट तक एग्जैक्ट जो वर्डिंग है OnePlus की वो ये है। मैं आसान भाषा में समझा देता हूँ। OnePlus का कहना है पहली बात तो जिनको भाई ये प्रॉब्लम आई हम माफी मांगते हैं, और अभी अगर आपके डिवाइस में green line या pink line या ऐसा कुछ इशू आ रहा है, आप OnePlus सर्विस सेंटर पे जाएं, आपका डिवाइस डायग्नोसिस किया जाएगा। डायग्नोसिस मतलब बेसिकली आपके फोन को वो लोग टेस्ट करेंगे कि वो उसमें और कोई सीरियस प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि और कोई प्रॉब्लम है फिर मुद्दा थोड़ा अलग भी हो जाएगा, उसमें चार्जेस भी ऐड हो सकता है। लेकिन अगर डायग्नोसिस में सब कुछ ओके पाया जाता है तो ध्यान से देखिए यहाँ पे इनका कहना है डायग्नोसिस के बाद फ्री स्क्रीन रिप्लेसमेंट दिया जाएगा all devices affected by situation. Situation मतलब green line या pink line जिसके भी डिस्प्ले पे आया है। लेकिन कुछ सिलेक्टेड फोन जैसे OnePlus 8, 9 सीरीज डिवाइसेस, मतलब 8T भी हो सकता है, 8 प्रो भी हो सकता है, ऐसी 9 के लिए भी है। ये एक वाउचर भी दे रहे हैं, डिवाइस अपग्रेड करने पे फेयर यानी कि कुछ परसेंटेज पैसा देगा, जिससे आप नए OnePlus डिवाइस पे अपग्रेड कर सकते हैं। बताता हूँ वो क्या है एग्जैक्टली। करंट सिचुएशन के हिसाब से ये life time screen warranty on all affected devices को दे रहे हैं। Thank you for understanding and support from my side also, thanks OnePlus. लेकिन यहाँ पर ध्यान देना, ये फोटो देख रहे हो आप, OnePlus स्टोर पे ये एक नोटिस की तरह लगाया हुआ है। इसमें कहा गया है कि जितने भी OnePlus 8T, 8 Pro या 9 या 9R में ये जो लाइन आ रहा है स्क्रीन पे, इनके पास स्पेयर पार्ट अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इनके हिसाब से भाई एक पुराने लाइफ साइकिल वाले प्रोडक्ट हो चुके हैं ये, तो स्क्रीन ये रिप्लेस नहीं कर पाएंगे क्योंकि इनके पास पार्ट्स ही नहीं है। लेकिन ऐसे केस में ये लोग सोल्यूशन दे रहे हैं आपको, एक वाउचर देंगे जिससे आप नए OnePlus फोन पे अपग्रेड कर पाए। वो कैसे, यहाँ ध्यान देने वाली बात है। इनका कहना है अगर आपके पास OnePlus 8T है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का आपको वाउचर देंगे, बीस हजार का वाउचर प्लस अगर आप OnePlus 10R पे अपग्रेड करना चाहते हैं तो आपको फोर्टी फाइव हंड्रेड का अलग से बोनस दिया जाएगा, जिसकी वजह से ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का आपका डिस्काउंट हो गया। अब टेन आर थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास मिलता है, तो उनके हिसाब से सेवेंटी परसेंट के आसपास डिस्काउंट दे रहे हैं। और उस हिसाब से यहाँ पे OnePlus nine, nine R, eight pro ये सब भी मेंशन है। कैच ये है कि ये लोग सिर्फ OnePlus 10R पे अपग्रेड बोनस दे रहे हैं, एक्स्ट्रा जो फोर्टी फाइव हंड्रेड है। बाकी जो वाउचर वैल्यू है देखो यहाँ पे अलग अलग रेट का वो सब पे मिलेगा, लेकिन बोनस सिर्फ टेन आर अगर अपग्रेड करते हैं तो मिलेगा। याद रखिए OnePlus eight, eight T, eight pro, nine R ये सब OnePlus के अच्छे डिवाइसेस हैं compare to OnePlus ten R, क्योंकि ऑलरेडी OnePlus 8 या फिर 9 सीरीज के जो फोन थे उसका वो प्रॉपर अपग्रेड था नहीं।
मेरे कहने का मतलब ट्वेंटी थाउजेंड तो आपको दे रहे हैं, तो उस पर आप फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बोनस के चक्कर में ये सोच लीजिएगा कि आप यूजर कैसे हैं। नॉर्मल यूजर है तो टेन आर आपको ठीक लग सकता है, बट अगर आप थोड़े ऐसे मतलब होता नहीं अच्छे खासे यूजर है, कई सारे फोन चलाते हैं, तो फिर भाई वो फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के चक्कर में टेन आर में भी तो आप अलग से पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो। तो आप चाहें तो अगर मैनेज होगा तो फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ bonus ना ही लीजिएगा, वाउचर वाला पैसा लेके OnePlus इलेवन सीरीज का फोन बाय करिएगा।
और यहाँ पे आपको थोड़ा सा ऐसे भी सोचना है कि जो OnePlus 8 सीरीज है ये 2020 में आई थी, तो तीन साल नहीं हुआ है अभी इसको आए। दो तरह के यूजर होते हैं जो फोन जल्दी जल्दी अपग्रेड करते हैं और एक यूजर जो तीन साल चार साल फोन चलाते हैं, पांच साल भी कई लोग खींचते हैं उसको या घर में दे देते हैं। अब ऐसे यूजर के लिए आप दो तरीके सोच सकते हो। अगर आपका यही OnePlus डिवाइस ठीक होता, green line नहीं आया होता, अगर आप इसको बेचते तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास वैसे भी मिल जाता। तो यहाँ पे आपको बीस हजार का ही वाउचर मिल रहा है। लेकिन ये भी सच है कि green line issue के साथ अगर आप अपना डिवाइस बेचने जाएंगे तो पंद्रह हजार का भी नहीं बिकेगा। अभी क्या आप green line issue के साथ फोन अपग्रेड करा सकते हो, ट्वेंटी थाउजेंड का आपको वाउचर मिल रहा है। थोड़ा अलग अलग रेट भी है, देख लेना, पढ़ लेना, डिस्प्ले पे मेंशन हो रहा होगा। कुछ ना होने से कुछ होना बेटर है। अब मैंने सर्विस सेंटर को भी कॉल किया।
OnePlus सर्विस सेंटर भैया ये OnePlus 8T है मेरे पास, इसका जो डिस्प्ले में green line आ रही है, इसका रिप्लेसमेंट अभी फ्री में हो रहा है क्या?
हाँ जी। हम्म। हाँ वो चेक करना पड़ेगा, एक बार आना पड़ेगा आपको तब।
आपके पास अवेलेबल है उसका डिस्प्ले?
सर अवेलेबल नहीं है ये आपको M G X mega city mall में से मिल सकती है।
अच्छा, एक्चुअली मैं ना इंटरनेट पे पढ़ रहा था कि मतलब जिनको है उनको रिपेयर फ्री में मिलेगा या फिर अपग्रेड कर सकते हैं OnePlus टेन आर में, ऐसा कुछ ऑफर चल रहा है।
हाँ जी। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, ये, ये मतलब ये जो न्यूज़ है सही है, ऑफिशियल है ये?
आपको बेस्ट। हम्म हम्म हम्म।
तो इनकी बात से क्लियर है कि भाई ये न्यूज़ ऐसा नहीं कि सिर्फ आर्टिकल में छपा है, OnePlus सर्विस सेंटर तक भी जा चुका है। तो आपको पता रहे, अभी आप पैसा मत पे करिएगा। तो मुझे काफी अच्छा स्टेप लगा OnePlus की तरफ से, लेकिन एक यहाँ पे कैच भी लगा कि भाई OnePlus के मेजोरिटी ऑफ सर्विस सेंटर पे आपको OnePlus 8 और 9 सीरीज के पार्ट्स ही नहीं मिलेंगे। सिर्फ दो से तीन साल में कैसे डिवाइस का लाइफ साइकिल पूरा हो सकता है। तो OnePlus की तरफ से भाई स्टेप अच्छा लगा, बस दो चीज इसमें और इंप्रूव की जा सकती थी। लाइक आप OnePlus टेन आर ही नहीं, इलेवन, इलेवन आर पे भी अपग्रेड करेंगे तो भी आपको बोनस मिलेगा, या फिर जब आपको पता है इश्यूज आ रहे हैं तो इन डिस्प्ले को मैनेज करके, इन पार्ट्स को मैनेज करके इन तक पहुंचाइए। ऐसे नोटिस बोर्ड लगाने से तो मुश्किल हो जाएगा, बहुत ही कम ही जगह होंगे शायद जहां मिल पाए। तो वही है, पहले आओ पहले पाओ में जिसको जैसा मिल गया। बस यही बताना था आपको। एंड बाकी ब्रांड्स भी भाई इस वीडियो को अगर देख रहे हैं आप भी थोड़ा शर्म करो, आ, मतलब लाओ कुछ यूजर के लिए प्रॉब्लम का सोल्यूशन। और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thanks video देखने के लिए।